हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज हम बना रहे हैं लिट्टी। उसके लिए हमें चाहिए प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, अजवाइन, कलौंजी, चने का सत्तू, नमक, सरसों का तेल, नींबू का रस और अचार आम का। और उसको ना सब अच्छा से मिला लेना है आपको काट के छोटे छोटे टुकड़ों में और उसका बेट बेटर को तैयार कर देना है। तो उसको जब तैयार हो जाए ना तो इस तरह से देखिए लगता है। और फिर आटा का डो को सख्त सान लीजिएगा और फिर छोटे छोटे गोले को काट लेना है और काट के उसकी फीलिंग को उसके अंदर भरना है। तो ये चने का सत्तू खाने में बहुत अच्छा लगता है और हमारा Bihar ka Famous dish है चने का सत्तू। जब ठंड पड़ने लगती है ना तो हम लोग ज़रूरी बनाते हैं इसको। तो देखिए हमने आज हमने पार्टी रखा था तो हम दो जने मिल के बना रहे थे। तो देखिए हम लोगों ने कितने सारे बना रखे हैं और फिर अब इसको हम लोग वो करेंगे, पकाएँगे आग में। तो देखिए हमारा पूरा थाली में पूरा पक बन के तैयार है। तो जब हम पूरा इसको गढ़ लेते हैं ना तो उसके बाद लिट्टी को लगाते हैं। तो मेरा अगला वीडियो था तो मैंने उसमें गैस पे बनाया था। अब इसमें मैं देखिए आज चूल्हे के आग पे बना रही हूँ। तो मैंने, हम लोगों ने क्या किया था, एक भगोने ले लिए थे, उसमें उपले के आग को कर लिया था, जला लिया था। जब आग ठंडा हो जाता है तो उसमें लिट्टी को डाल देते हैं और लट पलट के इसको सिझा लेते हैं। तो जब तक बढ़िया से ना सीज जाए ना तब तक आपको अलटते पलटते रहना है। तो देखिए ये सीज गया है बढ़िया से। और फिर क्या करेंगे ना, जब एक साइड हो जाता है ना तो दूसरी साइड इसको पलट लेना होता है। तो हम लोग दूसरे साइड पलट लिए हैं और इस राख को तो देखिए जब तैयार हो जाएगा ना तो क्या करिएगा, गमछी लीजिएगा, चाहे कोई भी कपड़ा ले लीजिएगा बड़ा सा, और उसके अंदर डाल दीजिएगा। और डालने के बाद ना इसकी राख को झाड़ना पड़ता है। तो इस तरह से हम लोग झाड़ रहे हैं दोनों हाथों से पकड़ के, और आपको इस तरह से एकदम झाड़ना है। तो इस तरह से ना क्या होता है ना कि छन्नी की तरह छन जाता है और साफ़ हो जाता है, बिल्कुल आ, दिखता नहीं है और बहुत अच्छा रहता है। और ये गरम गरम खाइएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए हम इस तरह से हम लोग राख को झाड़ लिए हैं। और फिर जिस बर्तन में हम लोग किए थे ना उसी बर्तन में इसको साफ़ कर लीजिए बढ़िया से, और फिर इसके अंदर घी डाल दीजिए, शुद्ध घी। और फिर आप खाने पे भी कटोरे में घी लेके खाएँगे ना और लिट्टी के ऊपर जैसे बाटी खाते हैं ना उस तरह से बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने इस तरह से बना के और फिर सर्व किया था। चिकन के मैंने बनाया था चिकन लिट्टी और फिर आलू बैंगन का चोखा और टमाटर की चटनी। तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए। और वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो इस तरह से बना के देखिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये। Thank you.